ओके, चलिए दोस्तों हम बिल्कुल लाइव हो चुके हैं। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने platform DK Gupta online videos for government exam में, और मैं आपका एजुकेटर DK gupta. तो एक बार जल्दी से जल्दी सभी के सही बच्चे लाइव आ जाइए, देन फिर दोस्तों आज की अपनी कक्षा को, आज की अपनी क्लास को शुरू करते हैं, जो कि मैं आप लोगों को क्या करवा रहा था दोस्तों, तो आप सभी बच्चों को पता होगा मैं आपको आपके आने वाले CTET 2023 की प्रिपरेशन करवाते हुए चल रहा था, जिसमें हमने टारगेट बनाया था कि पहले हम जो बात करेंगे वो 2021 और 22 के सारे के सारे पेपर बात करेंगे, तो वो हमने पूरे के पूरे फिनिश कर लिए थे। और अब हमने टारगेट बना रखा है कि 2022 और 23 में पूछे गए जितने भी पेपर है आपके वो हम कंप्लीट करेंगे, जिसमें मैंने आपको कल यानी कि मंडे को आपको एक टाइम टेबल बताया था, जिसमें मैंने बोला था कि मंडे टू वेनेसडे आपकी ईवीएस की क्लास चला करेगी। कितने बजे? 12 बजे। तो आज क्या है दोस्तों, आज है मंडे, तो 12 बजे आपकी ईवीएस की क्लास चल रही है, जिसमें हम बात कर रहे हैं 2022-23 के अंतर्गत 9 जनवरी के दिन। कब? 9 जनवरी के दिन जो आपका ईवीएस का पेपर पूछा गया था उसके बारे में, जो कि आज अपनी कक्षा कौन सी है दोस्तों, तो ये आज की अपनी कक्षा है दूसरी। इससे पहले हम एक कक्षा कर चुके हैं जिसमें हमने 29 दिसंबर वाले पेपर की बात करी थी। ठीक है, तो एक बार जल्दी से जल्दी सभी के सही बच्चे लाइव आइए, फटाफट बताइए सारी चीजें क्लियर है, देन फिर आज को हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, चलिए एक बच्चा बोल रहा है good morning sir, good afternoon sir and who are you. <laughs> भाई गुड आफ्टरनून भी बोल रहे हो और पूछ भी रहे हो हु आर यू, है? बिल्कुल डियर, मैं एकदम फर्स्ट क्लास हूँ एंड बोल रहे हो हु आर यू, तो my name is Deepak Kumar Gupta and right now I am your teacher for EVS subject, है ना। ओके चलिए, एक बच्चा कह रहा है सर कल मैराथन नहीं हुआ था। हुआ था भाई, 4 बजे आप देखिए ईवीएस की जो बिहार सेवन फेज को लेकर है वो मैराथन हुई थी। ठीक है, ईवीएस का टाइम अलग रखिए, हिंदी का टाइम अलग रखिएगा भाई, हिंदी का भी टाइम सेम ही रहेगा, जो कि आपका थर्सडे से लेकर सैटरडे होगा और वो 12 बजे ही होगा। टाइम सेम ही है, बस दिन बदल गए हैं। ठीक, चलिए शुरू करें फिर। बिल्कुल डियर, जो बच्चे पूछ रहे हैं हाउ आर यू, तो बिल्कुल फर्स्ट क्लास हो, फाइन हूँ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है सर आप एक ऐसी वीडियो बना दीजिए जिसमें आपके आर्ट एंड कल्चर वाला पूरा का पूरा टॉपिक हो। भाई आर्ट एंड कल्चर वाले जो है वो 28 जिले और 8 यूनियन टेरिटरी है, तो अगर लगभग लगभग जो है वो क्लास जो होगी वो 10 से 12 घंटे की होगी, तब जाकर पूरी की पूरी चीजें कंप्लीट होंगी। जल्दी मैं करवा दूंगा, टेंशन ना लो। ओके चलिए आइए फिर आज की अपनी कक्षा को शुरू करते हैं और इधर उधर की बातें ना करके। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, बताओ क्वेश्चन का आंसर। लिखा है कि भारत की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश की राजधानी और जयपुर राजस्थान की राजधानी की दिशा क्रमांश है। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि with respect to the location of the capital of India the direction of Lucknow capital of Uttar Pradesh and Jaipur capital of Rajasthan representatively. तो जल्दी से मुझे बताइए, जल्दी से कौन सा बच्चा बताएगा ये जो पूरा का पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है वो कौन सी दिशा को रिप्रेजेंट कर रहा है? ओके सर, बीपीएससी का फॉर्म कब आएगा? अरे डियर, बीपीएससी का फॉर्म आ तो रखा है, भरो। <laughs> इतनी ढीले कहाँ चल रहे हो? बीपीएससी का फॉर्म अप्लाई करने की चल रहा है, बारह तारीख आखिरी डेट है, अप्लाई करिए। चलिए बच्चे कह रहे हैं बी होगा, बी होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। चलिए आगे है कहीं पर मैप? ओके मैप है, छोड़ दीजिए इसको, यही समझाता हूं। देखो भारत की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष, तो भारत की राजधानी क्या है? ये रही दिल्ली, ठीक है। अब बोल रहा है कि लखनऊ की उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, लखनऊ की राजधानी ये रही, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ यहाँ है। आगे बोल रहा है और जयपुर जो राजस्थान की राजधानी है उसकी दिशा क्या है? तो राजस्थान की जो जयपुर है वो इधर है। तो एक बार ये इधर देख रहा है और एक बार ये इधर देख रहा है, बीच में बनाइए प्लस का साइन, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया साउथ और ये हो गया वेस्ट। तो एक बार इसने इधर देखा तो ये देख रहा है साउथ ईस्ट और एक बार देख रहा है ये साउथ वेस्ट। तो साउथ ईस्ट से साउथ वेस्ट कहाँ है? साउथ ईस्ट से south west, option number second. जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया है ना। हाँ जी, option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। आप सही बच्चों को पता है ये हमारी दिल्ली है और ये उत्तर प्रदेश लखनऊ है और ये राजस्थान जयपुर है। तो ऐसा फिगर बन रहा है और यही फिगर हमने यहाँ बनाया है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बोला है कि एक अध्यापिका की नियुक्ति महाराष्ट्र के एक विद्यालय में हुई है, वह भोजन के विषय में पढ़ा रही है, ठीक है। आगे बोला है तथा वह भरली वांगी, ध्यान रखिएगा क्या है ये भरली वांगी। एक बच्चे ने अभी बोला कि सर कृपया करके भारत की सांस्कृतिक, क्या है, सांस्कृतिक विविधता में एकता, एक ये पूरी की पूरी आपकी किताब है, वो वाला पूरा का पूरा कंसेप्ट करवा क्लियर करवा दीजिए। तो ये देखो दोस्तों, यहां से आपका पूछ लिया भरली वांगी। अभी भरली वांगी क्या है जल्दी से मुझे बताइए, कौन सा बच्चा बताएगा? Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। चलिए बिल्कुल भाई सभी बच्चों ने इसका आंसर लगाया ऑप्शन नंबर सेकंड और ऑप्शन नंबर एट। चलिए तो भाई जिस जिस बच्चों ने इसका ऑप्शन नंबर ए लगाया वो सभी के सही बच्चों ने क्या लगाया, बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। जिस जिस बच्चों ने ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ जी, A is the right answer, ठीक है।
दो मिनट वेट करना भाई दोस्तों। हेलो, ठीक है, हाँ, A is the right answer. जिस जिस बच्चों ने ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। देखो खान पान है कहाँ का, महाराष्ट्र का। तो महाराष्ट्र में एक चीज खाई जाती है जो कि छोटे छोटे बैंगनों से बनाई जाती है, नाम क्या है उसका, तो उसका नाम है भरली वांगी। ये यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, भरमा छोटे बैंगन होते हैं, यहाँ से ये क्वेश्चन देखने को मिला। तो जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, हाँ जी, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि पक्षियों के पंख विभिन्न रंगों, आकारों एवं माप के होते हैं। इनके पंख उन्हें उड़ने में सहायता करते हैं तथा ये चार बिंदु है, विभिन्न प्रकार का भोजन खाने में उन्हें गर्म रखते हैं, विभिन्न तरीकों से चलने में और उन्हें क्या करते हैं, जल सह बनाते हैं, मतलब वाटरप्रूफ बनाते हैं। तो ये चार बिंदु हैं, ये चारों बिंदु में से बिंदु चुनिए, बताइए कौन सा बच्चा सही बनता आंसर लगाएगा। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा। हाँ जी, महाराष्ट्र का भोजन था वो। चलिए ऑप्शन नंबर बी लगाना शुरू कर दिया बच्चों ने। Option number B, option number B, बिल्कुल दोस्तों option number B is the right answer. ये बात ध्यान रखिएगा कि विभिन्न प्रकार के भोजन जो है उसको चोंच खाने में मदद करती है, पंख खाने में मदद नहीं करते हैं। चोंच जो होते हैं उनके रूपांतरित होते हैं सर्दियों और गर्मी के रूप में, तो उन्हें वो क्या करते हैं, गर्म रखते हैं सर्दियों के दिनों में। और अगला है आपका विभिन्न तरीके से चलने में, बैलेंस बनाने में भी उनको पंख क्या करते हैं, मदद करते हैं। और ये जो है क्या, ओके, पंख जो विभिन्न प्रकार के चलने में नहीं, उनको मतलब बैलेंस बनाने में, चलने में तो टांग मदद करते हैं, तो उनको जो पंख होते हैं, देखा होगा पक्षी पानी में डुबकी लगाते हैं और वो उड़ते हैं तो सूखे सूखे पंख झाड़ लेते हैं, तो इसलिए उनको क्या करता है, वो वाटरप्रूफ भी बनाता है। तो option number B and D, जिस जिस बच्चों ने बी एंड डी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ जी, बी एंड डी यानी कि ऑप्शन नंबर Second is the right answer. Directly ये क्वेश्चन यहां से पूछा गया था आपका कि पक्षियों के पंख अलग अलग रंगों व डिजाइन के होते हैं, उनके पंख उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, पंख उनके शरीर को गर्म भी रखते हैं और समय समय पर पंखी पंख जो होते हैं उनके पुराने वो झड़ जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं। तुम्हें भी कई बार पक्षियों के गिरे हुए पंखों को देखा होगा। डायरेक्टली यहीं से क्वेश्चन देखने को मिला था आपको, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोला है कि जो पशु अंडे देते हैं उनकी निम्नलिखित विशेषता होती है। लीजिए जल्दी से बताइए, एनिमल जो है वो ले एग्स, जो एनिमल अंडे देते हैं उनकी क्या विशेषताएं होती है? Option number A, option number B, option number C या फिर option number D. Colour change कर लीजिए सर जी, कलर चेंज कर लीजिए, कलर चेंज कर लीजिए, कलर चेंज कर लीजिए, कलर चेंज कर लीजिए। किस चीज का कलर चेंज कर लीजिए भाई? पेन का कलर चेंज कर लूं, ये लो यार, कैसी बात कर ली। पेन का कलर चेंज कर रहे हो तो कलर चेंज कर दिया। अगर आप बोर्ड का व्हाइट कलर चेंज करने के लिए कह रहे हो तो नहीं डियर, वो नहीं होगा अभी, ठीक है। चलिए बच्चे कह रहे हैं फोर्थ का बी, उनके आंतरिक कान होते हैं एवं शरीर पर बाल नहीं होते हैं। देखो दोस्तों, जो जो अंडे देगा पशु, उनके कभी भी देख लीजिएगा उनके बाहरी कान नहीं होते, आंतरिक कान होते हैं और उनके शरीर पर बाल भी नहीं होते हैं। तो option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। इसे अपने आप से कनेक्ट करके देख लीजिए, जैसे कि हम मनुष्य हैं, मनुष्य के शरीर पर बाल होते हैं और बाहरी कान भी होते हैं। हम लोग किसको जन्म देते हैं? बच्चों को जन्म देते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से देखने को मिला था कि जिन जानवरों के कान बाहरी दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं, वह क्या देते हैं? बच्चे देते हैं। और जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते हैं, वह शरीर पर बाल नहीं होते हैं, वो क्या देते हैं? अंडे देते हैं। तो वही है आंतरिक कान। तो ऑप्शन नंबर जिस जिस बच्चों ने लगाया सेकंड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक। अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि उस पहली भारतीय महिला का नाम जिन्होंने एवरेस्ट पर्वत की चोटी पर कदम रखा और राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा गाड़ा तथा कई फोटो खींची। जल्दी से मुझे बताइए कौन सी है, तो जल्दी से बताइए option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल जिस जिस बच्चों ने बचेंद्री पाल यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये भारत की पहली महिला बनी जो माउंट एवरेस्ट को जिन्होंने क्या करा, फतेह करा। क्या करा? फतेह करा। कब करा था दोस्तों? तो ध्यान रखिएगा 23 मई 1984 को फतेह करा था इन्होंने। कब? तो दिन में बच दिन में एक बजकर सात मिनट पर। ध्यान रखिएगा, पूछ लिया जाएगा आपसे तो आपको इस चीज के बारे में भी पता होना चाहिए, जो कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है आठ नौ जीरो जीरो मीटर, इस पर इन्होंने किला फतेह करा था। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया बचेंद्री पाल, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। ये क्या थी? भारत की पहली महिला, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन मणिपुर के संबंध में सही है? तो भाई ये चार बिंदु दे रखा मणिपुर के बारे में, फिर वही क्वेश्चन आ गया, भारत की विविधता में एकता वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो मणिपुर के बारे में क्या इसकी विशेषता है, जल्दी से मुझे बताइए। Option number A, option number B और ऑप्शन नंबर सी या फिर ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी से जल्दी से बताइए।
कौन सा बच्चा बताएगा, जल्दी से बताओ। चलिए इसका आंसर बता रहे हैं बच्चे ऑप्शन नंबर बी। क्या है? Option number B. तो देखो दोस्तों क्या बोल रखा है, पहला मणिपुर का जो अर्थ है वो क्या अर्थ है? जेवरों का देश, लैंड ऑफ ज्वेलर्स। बिल्कुल दोस्तों जेवरों का देश कहा जाता है मणिपुर को, ठीक है। अगला है लावणी। लावणी जो है वो महाराष्ट्र का है, ना कि मणिपुर का है, गलत हो गया। अगला है लोकटक, जो जाना जाता है वो क्या है? फुमदी नामक गोलाकार तैरते हुए दलदलों के कारण जाना जाता है। बिल्कुल दोस्तों क्या है ये एक अभयारण्य के रूप में भी जाना जाता है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। अगला है मणिपुर बांस के उत्पादकों का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो देखो दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा है ना टिपिकल सा क्वेश्चन है। टिपिकल सा क्वेश्चन मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों अगर आप अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में ए सी एंड डी यानी कि ये वाला ऑप्शन बिल्कुल ठीक कर रखा था। एग्जाम की तरफ से देखोगे तो ए सी एंड डी बिल्कुल ठीक कर रखा था, लेकिन वहीं पर ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आपसे क्या पूछ ले, अगर आपसे पूछा जाए कि ये वैसे देखा जाए तो क्या है, तो मणिपुर जो है बांस के उत्पादकों में सबसे बड़ा राज्य नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्या है? मणिपुर जो है बांस के उत्पादकों में सबसे बड़ा राज्य नहीं है। कैसे? तो देखो दोस्तों ये पूरा का पूरा जानकारी है। तो यहां देखोगे तो यहां पर मणिपुर का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या लिख रखा है, मणियों का देश दे रखा है, पहला ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बात करोगे तो इसके पूरी की पूरी चीजों के बारे में लिख रखा है। आगे बात करोगे तो लोकतक झील जो है वो इसी तैरता हुआ दलदली जो फफूंदियों से बना हुआ वो यहीं पर ही है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी टॉपिक को जब आप आगे पढ़ते हो तब आपको आगे बताया जाता है कि जो मिजोरम राज्य है, जो मणिपुर है, तीसरा बांस का उत्पादक सबसे बड़ा राज्य बताया जाता है। कौन सा? तीसरा, ठीक है। लेकिन आप सभी बच्चों को पता है डेटा हमेशा चेंज होता रहता है, ऊपर नीचे होता रहता है, तो क्या पता एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक हो और बाद में वो चेंज हो गया हो, तो इसलिए दोस्तों ये थोड़ा सा कंफ्यूजन वाली बिंदु है। तो इसलिए दोस्तों option number A second, A C and D ये हम अभी लगा लेते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आपका एग्जाम इसी को ही मानता है सही, ठीक है। नहीं तो वैसे इसका आंसर क्या होना चाहिए, ए और सी होना चाहिए करेक्ट। चौथा आंसर थोड़ा सा क्या है, मिसकंसेप्ट वाला आंसर है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि कार्य ऐसी चीज है जो हम करते हैं। तो ये चार बिंदु है और ये चार ऑप्शन है। जल्दी से मुझे बताइए कि work is something we do to, जल्दी से बताओ कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट जल्दी से बताइए।
फटाफट बताओ दोस्तों क्या होगा इसका आंसर, कि कार्य एक ऐसी चीज है जो हम करते हैं। कौन सा बच्चा बताएगा इसका करेक्ट आंसर? चलिए आइए, तो देखो दोस्तों यश कमाने के लिए, देखो दोस्तों कार्य जो है हम किस लिए करते हैं? यश कमाने के लिए, यानी कि अनफेम करने के लिए। नहीं भाई, यश कार्य जो हम करते हैं पहला अपना पेट को शांत करने के लिए। क्या? पेट को शांत करने के लिए। यश कमाने के लिए हम कार्य नहीं करते, हम महाकार्य करते हैं, ठीक है। अगला है मनोरंजन के लिए। नहीं भाई, मनोरंजन के लिए कौन कार्य करता है? फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप टीचर बनना चाहते हो तो क्यों कर रहे हो? मनोरंजन के लिए। नहीं भाई, अपना अपना फैमिली चलानी है, पेट पालना है, ठीक है। अपने को व अन्य लोगों को क्या है, सहारा व भरण पोषण करने के लिए। बिल्कुल सबसे ज्यादा मेन इंपॉर्टेंट बिंदु यही है। और अगला ऊर्जा बचाने के लिए। ऊर्जा बचाने के लिए कौन कार्य करता है भाई? वो तो बैठे रहो दिन भर, ऊर्जा बच जाएगी आपकी। तो option number third C is the right answer. जिस जिस बच्चों ने इसका सी लगाया वो सभी के सही बच्चों ने क्या लगाया, बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बोला है हाथियों के झुंड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? लीजिए भाई, ये चार बिंदु दे रखे हैं और सही विकल्प का चयन करना है, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो हाथियों के विषय में क्या है? पहला, उनके झुंड में हमेशा दो या फिर उससे अधिक नर हाथी होते हैं। नहीं भाई, हाथियों के झुंड में कोई भी नर हाथी नहीं होता बच्चों को छोड़कर। अगला है, उनके झुंड में सारे नर हाथी होते हैं। नहीं, ये भी कहना बिल्कुल गलत है। अगला है, नर हाथी झुंड के साथ 14 से 15 वर्ष की आयु तक रहते हैं। हाँ जी दोस्तों, अगर कोई बच्चा है उसके अंतर्गत जो नर है वो 14 से 15 साल तक रहेगा, ये बिल्कुल ठीक है। आगे है, उनके झुंड में केवल मादाएँ तथा हथियों के बच्चे ही रहते हैं। हाँ, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो option number C and D, जिस जिस बच्चों ने option number C and D यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया, ठीक है। हाँ, C and D is the right answer. Directly ये क्वेश्चन यहां से पूछा गया था। देखो, एक झुंड में 10 से 12 हथनियां और उनके बच्चे होते हैं, पहला क्वेश्चन। दूसरा, हाथी 14 से 15 साल तक इस झुंड में रहते हैं, फिर वो झुंड छोड़कर अकेले रहना प्रारंभ कर देते हैं। तो यहां से ये दो ऑप्शन निकल कर आए थे, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बोला है कि कक्षा पांच की पाठ्य पुस्तक में गोलकुंडा किला का मानचित्र दिया गया था और इस पर दाहिने नीचे की ओर पैमाना छपा है एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू में एक सौ दस सेंटीमीटर। यदि ये बोल रहा है कि पट्टनचेरू दरवाजा और फतेह दरवाजे के बीच की जो दूरी है वो 15.2 सेंटीमीटर है, तो इन दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी क्या है? तो देखो आप दोस्तों, जब आप अपना कल वो पढ़ोगे क्या गोलकुंडा वाला मानचित्र, तो एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू में 110, यहाँ साफ साफ लिखा है एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू में 110, ठीक है। वहीं पर ही दोस्तों आगे पढ़ोगे तो इसने बोल रखा है 15.2 सेंटीमीटर, कितना होगा?
यही बोल रखा है। तो एक सेंटीमीटर जब इतना है तो पंद्रह दशमलव सीधी सीधी सी बात है, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। मल्टीप्लाई करने के लिए सिंपल सब कुछ भूल जाओ, एक सौ बावन लिखो और ग्यारह लिखो, जीरो हटा दो, बाद में हम देख लेंगे मल्टीप्लाई करके। तो दो हो गया, ये पांच हो गया, ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये पांच हो गया, ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये सात हो गया, ये छह हो गया, ये एक हो गया। एक जीरो हटाई थी हमने, यहाँ जीरो लगा दी, एक पॉइंट हटाया था तो एक संख्या के बाद पॉइंट लगा दो, बस ये आ गया। सोलह सौ बहत्तर क्या होगा मीटर, सोलह सौ बहत्तर मीटर है कहीं नहीं है, किलोमीटर में बदलना है। तो एक किलोमीटर की बात करी जाए तो कितने हो जाएंगे, हजार मीटर हो जाएंगे। तो तीन के बाद बिंदु लगा दो, ती, तीन के बाद बिंदु यहां लगाओगे तो एक दशमलव छह सात दो किलोमीटर, ये आंसर हो जाएगा आपका। देखो कहां पर है ये आंसर, ये रहा ऑप्शन नंबर थर्ड। जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ, एक दशमलव छह सात दो जिस जिस बच्चों ने लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। ठीक है, ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोला है कि सोना क्या है, सोना, ध्यान रखिएगा कि सहेली तारा मिजोरम से है और तारा को हिंदी बोलने में परेशानी होती है क्योंकि मिजोरम में बोली जाने वाली प्रमुख भाषाएं हैं। तो मिजोरम में बोली जाने वाली जो प्रमुख भाषा है वो क्या है, जल्दी से बताइए। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा मिजोरम में कौन सी भाषा बोली जाती है? देखो दोस्तों, मिजोरम जो है वो अनेक प्रकार की भाषाओं का समूह है, लेकिन मिजोरम में जो सबसे ज्यादा बोली जाती है वो मिजो भाषा बोली जाती है, सबसे ज्यादा मिजो भाषा बोली जाती है। इसके साथ साथ में आपका लुसेई और साथ साथ में कुकी ये भी बोली जाती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड, जिस जिस बच्चों ने सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, आप जब अपना चैप्टर पढ़ोगे तो आप सभी बच्चों को वहां पता चलेगा कि आधिकारिक भाषा जो है कि मिजो है, अंग्रेजी है और हिंदी है, भारत की विविधता एवं एकता में। और इसके अलावा अनेक प्रकार की वहां जनजातियां भी रहती हैं जो कि वहां की जनजातीय भाषाएं हैं। तो ये तीन प्रकार की भाषाएं देखने को मिलती हैं वहां पर। ठीक, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि पेट्रोलियम तथा कोयले को अनवीनीकरण ईंधन कहा जाता है क्योंकि, जल्दी से मुझे बताइए, नॉन रिन्यूएबल फ्यूल कहा जाता है इन्हें क्यों कहा जाता है? क्योंकि आप सही बच्चों को पता है अगर ये फ्यूल एक बार खत्म हो गए तो इनको दोबारा बनने में लाखों साल का समय लग जाएगा, जो कि मनुष्य का जीवन क्या पड़ जाएगा यहाँ पर, छोटा पड़ जाएगा। क्या पड़ जाएगा? मनुष्य का जीवन छोटा पड़ जाएगा। तो इसलिए ध्यान रखिएगा option number fourth is the right answer. इसे बनने में क्या होगा, कई सालों का समय लगता है। तो option number fourth is the right answer. जब मैं आपको पढ़ा रहा था थ्योरेटिकल पोर्शन, उस समय मैंने आपको ये बात लिखवाई थी, क्या एक बार अगर समाप्त हो गया तो इसके बाद इसे बनने में पुनः पूरित होने में यानी कि बनने में इसे हजारों वर्ष लग सकते हैं, और ये जो अवधि होगी वो मानव जीवन की अवधि से बहुत ही अधिक होगी, तो इसलिए इसको बनने में समय ज्यादा लगता है, अनवीनीकरण ईंधन कहलाता है ये। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला बोला है कि पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाते हैं क्योंकि उन्हें इसकी जरूरत होती है। आप सभी बच्चों को पता है जो भी माउंट क्लाइंबर होते हैं, जो माउंटेनिंग करते हैं, वो अपने साथ जरूरत का सामान के साथ साथ ऑक्सीजन सिलेंडर भी लेकर जाते हैं। क्यों लेकर जाते हैं दोस्तों? खाना पकाने के लिए नहीं, अपने को गर्म रखने के लिए नहीं, सांस लेने के लिए, क्योंकि अधिक ऊंचाई पर जैसे जैसे आप बढ़ते जाओगे वहां हवा की मात्रा पतली होती जाएगी, कम होती जाएगी, जिसके कारण सांस लेने में तकलीफ होती है। तो इसलिए वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर यानी कि third option is the right answer. जिस जिस बच्चों ने थर्ड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। ये क्वेश्चन डायरेक्टली यहां से पूछा गया था कि जो पहाड़ों पर चढ़ने वाले होते हैं वो अक्सर अपने साथ में ऑक्सीजन सिलेंडर भी लेकर जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे वैसे वैसे जो है सांस लेने में मुश्किलें बढ़ती हुई जाएंगी। यहां से ये क्वेश्चन बना था आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला है अरब सागर के तीन भारतीय तटवर्तीय प्रदेश यानी कि राज्य। ये चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। तो देखो दोस्तों, आप सही बच्चों को पता है ये हमारा भारत है, ये हमारा तटवर्तीय राज्य है। तटवर्तीय राज्य की बात करी जाए तो ये अरब सागर है। अरब सागर की बात करी जाए तो पांच है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका एंड केरला। तो कहां पर ऐसा ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर सी देखो, option number C Goa, Maharashtra और केरला। जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर सी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। अभी अभी मैंने आपको बताया गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका एंड केरला कहां पड़ते हैं? अरब सागर की तरफ पड़ते हैं। यही आपका सही आंसर था। कुल मिलाकर पांच राज्य पड़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का क्या है पारंपरिक नृत्य जिसमें घूंघट वाली महिला क्या है नृत्य गायन सिर पर सात से नौ पीतल के घड़ों को संभालती है कहलाता है। लीजिए भाई जल्दी से मुझे बताइए, यह ऐसा कौन सा नृत्य है जो कि राजस्थान की महिलाएं करती है और अपने सर के ऊपर क्या करती है, पीतल की घड़े रखती हैं, जो कि सात से नौ घड़े हो सकते हैं, उनको संभालती है। वही भारत की विविधता एवं एकता वाला क्वेश्चन ये पूछ लिया गया। तो कौन सा है दोस्तों? Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल दोस्तों भवई। जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। डायरेक्टली ये क्वेश्चन यहां से पूछा गया था कि ये जो भवई नृत्य है, ये जो है राजस्थान का एक भव्य नृत्य है, जो कि घूंघट से ढकी हुई जो महिलाएं होती हैं वो अपने ऊपर सात से नौ पीतलों के बर्तनों को रखकर क्या करती हैं, उसको रखकर अपने आप को नृत्य करती हैं या फिर नाच करती हैं। तो जिस जिस बच्चों ने फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट लगाया, ठीक। अगला क्वेश्चन, मधुबनी एक प्रसिद्ध है। तो मधुबनी क्या प्रसिद्ध है? ये पांच बिंदु देखे, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो पहला झील है राजस्थान में, बिहार की शाल है, या फिर आंध्र प्रदेश की बुनी हुई साड़ी है, या बिहार की एक प्रकार का लोक कला चित्रकारी और बिहार का एक स्थान है। तो देखो दोस्तों सीधी सी बात है, बिहार की शॉल नहीं है, झील नहीं है और आंध्र प्रदेश की बुनाई नहीं है। तो बिहार बिहार का एक पारंपरिक लोक कला है, चित्रकला है, जो कि घर के आंगन और दीवारों पर बनाई जाती है और बिहार का एक स्थान यानी कि मधुबनी जिला भी है। तो जिस जिस बच्चों ने डी एंड ई लगाया यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ, जिस जिस बच्चों ने डी और ई लगाया यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ये तीन गलत थे, ये दो बिल्कुल सही आंसर थे आपके। ओके, तो D is the right answer. Directly ये क्वेश्चन यहां से पूछा गया था, आप सभी बच्चों को पता है। मधुबनी क्या है? एक चित्रकला है और कहाँ है? तो बिहार में मधुबनी नामक का एक जिला भी है। डायरेक्टली ये क्वेश्चन यहां से निकल कर आया था आपका। ठीक, आगे चलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों पेडागोजी का। अब मुझे बताइए, एनसीईआरटी हमने अभी अभी कंप्लीट करी, एनसीईआरटी में से जो पंद्रह क्वेश्चन आपके पूछे उसमें से कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही हुए, जल्दी से मुझे बताइए। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, उसे भी पढ़िए। एक बच्चा है शोभित, बोल रखा है शोभित किताब में एक चित्र देखता है जिसमें लड़कियों को क्या कर रखा है, गोटियां खेलते तथा लड़कों को क्रिकेट खेलते हुए दिखाया गया है। वह अपने अध्यापक से पूछता या पूछती है कि लड़के और लड़कियां अलग-अलग क्यों खेल रहे हैं, लड़के गोटियां क्यों नहीं खेल रहे हैं, लड़कियां क्रिकेट क्यों नहीं खेल रही हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उद्देश्य इस घटना में सम्मिलित है? और बाकी आगे ये दो ऑप्शन यहां दे रखे हैं, दो ऑप्शन यहां दे रखे हैं और चार ऑप्शन यहां दे रखे हैं। तो पहले आप लोग जो है इसके शुरू के क्या पढ़ लीजिएगा, दो ऑप्शन पढ़ लीजिए, ये दो ऑप्शन पढ़ लो पहले। पहला है उच्च स्तरीय अवलोचनात्मक सोच विकसित करना। बिल्कुल दोस्तों, अब उस बच्चे के मन में ये बात डेवलप्ड हुई हायर लेवल क्रिटिकल थिंकिंग की कि भाई दोनों के गेम अलग अलग क्यों है, एक साथ क्यों नहीं हो सकते। तो A is the right answer. चलिए पंद्रह में से चौदह, तेरह और पंद्रह में से पंद्रह ठीक हुए। चलिए बहुत बढ़िया भाइयों, ठीक है। तो दोनों के एक जैसे गेम गेम क्यों नहीं है, तो ये एक चीज उनके मन में विकसित हुई, सही है। अगला है व्यापक सांस्कृतिक नजरिए एवं सौंदर्य के प्रति, नहीं दोस्तों यहां पर कहां पर संस्कृति की बात करी गई है, यहां तो लड़के और लड़कियों के जो जेंडर वाइज देखने को मिल रहा है उसकी बात करी गई है, तो ये तो गलत हो गया। अगला है अवलोकन और चित्रण के आधार पर समझ विकसित करना, ये भी बिल्कुल ठीक है भाई। उस बच्चे ने किताब के अंदर जो चित्र दिया था उसको रीड करके उस चीज को बताया, तो उसका अवलोकन शक्ति और चित्रण शक्ति बहुत अच्छी है, ये भी बिल्कुल ठीक है। अगला है सामाजिक घटना के बारे में जिज्ञासु बनाने के लिए संज्ञानात्मक क्षमता का विकास। बिल्कुल दोस्तों, जो सामाजिक घटना है, जो जेंडर बायस है, लिंग विषमता है, ये क्या अधिकतर देखने को मिलती है, तो ये अधिकतर हमारी सामाजिक घटनाएं देखने को मिलती है, हमारे सोशल के अंदर किस किस प्रकार की अलग अलग प्रकार की चीजें उनको देखने को मिलती है, तो इस प्रकार की विकसित करने की बात कर रहा है। तो ए सी एंड डी, बी गलत था, यानी कि option number D is the right answer. जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर डी लगाया वो सभी के सही बच्चों ने क्या लगाया, बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, हाँ डी सही था सभी बच्चों का, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन के एक शिक्षक के रूप में आप कक्षा के अपने विद्यार्थियों के समक्ष विषय ऋतुएं प्रस्तावित करना चाहते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक उत्तम शिक्षण शास्त्रीय युक्ति होगी? तो ये चार युक्तियां दे रखी हैं और आपसे पूछा गया है, जल्दी से मुझे बताइए। यही है, बस इतना ही क्वेश्चन है, थोड़ा लेंथी मुझे लगा, यही है क्वेश्चन, जल्दी से बताइए। पर्यावरण अध्ययन का आप एक शिक्षक को मान लीजिए और कक्षा में आप विद्यार्थियों क्या कर रहे हो, उसके समक्ष ऋतुओं के बारे में और उसको समझा रहे हो, सिखा रहे हो, प्रस्तावित कर रहे हो, तो एक उत्तम शिक्षण शास्त्रीय युक्ति क्या होगी? पहला होगा संप्रत्यय ऋतुएं। नहीं दोस्तों, कभी भी हम संप्रत्यय वगैरह, फैक्टर वगैरह या फैक्ट्स वगैरह की बात नहीं करते हैं और चार्ट वगैरह के द्वारा समझाई जा रही है, तो ये तो गलत हो गया। अगला है श्यामपट्ट पर लिखें, देखो फिर वही बात कर रहा है, तो आप केवल बोर्ड पर लिखने की बात कर रहा है और उसके बाद समझाने के बाद आप ऋतुओं के वीडियो का उपयोग कर रहे हैं। भाई पहले उपयोग करो ना, पहले नियम बताकर उदाहरण दे रहे हो, क्या फायदा उसका, तो गलत हो गया। पहले वीडियो उपयोग करते तो बेटर होता। आगे है ऋतुओं पर लिखे लेख पढ़ने के, तो यार वही वाली बात, आप दोबारा आप क्या कर रहे हो, निष्क्रिय वाली बात कर रहे हो, निष्क्रिय चीज इस्तेमाल कर रहे हो कि चीजें जो लिखी हो बस उसे पढ़ते चलो, तो उससे क्या समझ में आएगा। इससे अच्छा है क्या है, ऋतुओं के विषय में रुचि का विकास करने के लिए भोजन की आदतों, पहने के वस्त्रों और संदर्भित स्थानीय साहित्य का उपयोग करें। हाँ, ये option number fourth is the right answer है। आप सभी बच्चों को पता है जैसे जैसे ऋतु बदलते रहते हैं हमारे खान पान की आदतें, हमारे पहनावे की आदतें बदलती रहती हैं। तो इनके बारे में आप बच्चों को क्या कर सकते हो, स्थानीय साहित्य का उपयोग करके आप बच्चों को समझावे सिखा सकते हो। तो D is the perfect and right option, ठीक है, हाँ D is the right answer. अगला क्वेश्चन बोला है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन आकलन की प्रकृति की सही व्याख्या करता है। तो जल्दी से मुझे बताइए कि इनमें से कौन सा ऐसा डिस्क्रिप्शन है जो कि नेचर ऑफ असेसमेंट की सही करेक्ट डिस्क्रिप्शन कर रहा है। तो ये चार बिंदु देकर ये चार ऑप्शन दिए गए हैं भाइयों, तो इन चारों ऑप्शन में से चुनना है आपको। तो option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी, कौन सा बच्चा बताएगा फटाफट बताइए। क्वेश्चन को पढ़िए, आकलन की बात कर रहा है वो, ठीक है, आकलन की बात कर रहा है तो क्या सही होगा जल्दी से बताइए, जल्दी से बताओ। चलिए बच्चे कह रहे हैं सी, चलिए कुछ सी लगा रहे हैं और ज्यादातर सी लगा रहे हैं और कुछ डी लगा रहे हैं और कुछ बी भी लगा रहे हैं। चलिए एक बच गया। देखो आकलन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, आकलन की। तो आकलन की बात कर रहा है तो दोस्तों पहला हो गया आपका शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया का एक अंग है जो कि सतत चलता है। बिल्कुल दोस्तों आप सही बच्चों को सी सी ई चैप्टर पढ़ते हो जो कि कंटिन्यूस चलता रहता है, तो ये तो बिल्कुल ठीक है, सतत चलने वाली प्रक्रिया है आकलन। अगला है विद्यार्थी के उपलब्धि स्तर तथा उन्हें क्या नहीं आता है के बारे में अवगत करता है। देखो दोस्तों विद्यार्थी के उपलब्धि स्तर के बारे में नहीं बताता है, आकलन जो है वो योगनात्मक आकलन बनाता था। कौन बताता है, योगनात्मक आकलन बना बताता है। उपलब्धि स्तर क्या है, वो नेक्स्ट क्लास में जाने योग्य है कि नहीं है। अब यहाँ पर ये आकलन की प्रकृति कह रहा है, अब ये कौन से आकलन ही कर रहा है, रचनात्मक की कर रहा है कि योगनात्मक की कह रहा है, कुछ पता नहीं है, तो इसलिए हम इसे नेगेटिव एंड पॉजिटिव रख लेते हैं। आगे चलते हैं।
आगे बोल रहा है, सीखने में आई बाधाओं का पता लगाकर उन्हें दूर करने। बिल्कुल दोस्तों, फॉर्मेटिव असेसमेंट में यही तो करते हैं, जो उसकी बाधा है उसको पता करना, फिर उसको दूर करना। अगला है, विद्यार्थी के सीखने की प्रवृत्ति, रुचि एवं पूरा अनुभव के बारे में। हाँ ये तो बिल्कुल है ही कि बच्चे की सीखने की प्रवृत्ति क्या है, रुचि क्या है, कैसे सीखता है, कैसे नहीं सीखता, इससे भी अवगत करवाता है। तो इन सभी बिंदुओं से दोस्तों पता चलता ये है कि ये फॉर्मेटिव की बात कर रहा है। किसकी? फॉर्मेटिव की। और ये किसकी बात कर रहा है? सबमेटिव की। तो इसलिए हम इसको हटा देते हैं। तो option number A, C and D, जिस जिस बच्चों ने ए, सी एंड डी यानी कि ये, ये और ये लगाया, वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया, ये गलत था। क्वेश्चन पढ़ने के बाद पता चला कि आपसे फॉर्मेटिव की बात कर रहा है कि सबमेटिव की बात कर रहा है। ठीक है, चलिए, हाँ जी, C is the right answer. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि कक्षा पांच के पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के रूप में पाठ बोलती इमारतें के लिए आपको विद्यार्थियों को ऐतिहासिक इमारतों को प्रस्तुत करने की आवश्यकता है। आप क्या सोचते हैं कि कौन सी विधि सर्वोत्तम या सर्वत्र उत्तम होगी? तो जल्दी से मुझे बताइए, ऑप्शन ए होगी, ऑप्शन बी होगी, ऑप्शन सी होगी या फिर ऑप्शन नंबर डी होगी। जल्दी से बताइए। ओके, ऑनलाइन खेल और पहेलियां, ओके, हिस्टोरिकल मोमेंट्स के बारे में पैसेज को रीड करने की बात कर रहा है, इमारतों का भ्रमण। ओके, लीजिए भाई, इससे बेटर ऑप्शन क्या होगा? जो लोकली ऐतिहासिक इमारतें होती है उनके भ्रमण पर ले जाना, जो मॉन्यूमेंट्स है आपके हिस्टोरिकल, उनके भ्रमण पर ले जाना। जब आप उनको वहां पर लेकर जाओगे, जैसे कि ऐतिहासिक इमारतें आपकी बुक में गोलकुंडा किला है, वहां पर भी उन बच्चों को ले जाया गया था। तो उसी प्रकार से अब जब आपका, जैसे कि आप दिल्ली में हो तो लाल किला ले जा सकते हो, कुतुब मीनार ले जा सकते हो, जो भी हमारे ऐतिहासिक इमारतें हैं उनके भ्रमण पर ले जा सकते हो, और उसके बाद आप उस पर चर्चा करवा सकते हो कि क्या सीखा, क्या नहीं सीखा, क्या अवलोकन करा, क्या अवलोकन नहीं करा। तो इससे बेस्ट ऑप्शन क्या होगा? ये कहना बिल्कुल गलत है कि उस पर पैसेज लिखवा दो या पैसेज पढ़वा दो या उससे संबंधित जो है ऑनलाइन खेल वगैरह करवा दो, या जो आपकी इमारतें उसके भूतकाल समझने के लिए उसका व्याख्यान, ये तो हम कभी भी नहीं करते हैं लेक्चर वगैरह देकर, ठीक है, क्योंकि निष्क्रिय मेथड है जिसके द्वारा बच्चा क्या करता है, वहां आपका इनएक्टिव बैठा रहता है। तो जिस जिस बच्चों ने सी लगाया यानी कि थर्ड लगाया, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला है अध्यापक विद्यार्थियों से एक चींटी का चित्र बनाने को कहते हैं या कहती है। विद्यार्थी चींटी के चार पैर बनाते हैं जबकि कुछ छह और कुछ आठ पैर बनाते हैं। तो अध्यापक को क्या करना चाहिए? लीजिए भाई, आपने एक बच्चे को बोला कि चींटियों का चित्र बनाओ, क्या बनाओ? चींटी का चित्र। तो कुछ बच्चे ने उसके चित्र जो है चींटियों के, वो क्या बना दिए? चार पैर बना दिए, कईयों ने छह बना दिए, कईयों ने आठ बना दिए। तो आप इस मामले में क्या करोगे? Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी।
चलिए बच्चे कह रहे हैं सर डी होगा। चलिए पहले डी ही देख लेते हैं। उन्हें क्या करें, एक अवधक लेंस दे दें। क्या दे दे आप उनको? उनको आप एक लेंस दे दे, मैग्नीफाइंग ग्लासेस दे दे और उनको चींटी के पैरों की संख्या को देखने के लिए कहना। बिल्कुल भाई, आप चींटी का क्या करवा रहे हो? अवलोकन करवा रहे हो। एक बच्चे ने चार बनाई, एक ने छह और एक ने आठ, तो मैग्नीफाइंग ग्लास यानी कि जो लेंस होता है वो दे दो और उस बच्चे को बोलो कि चींटी को ध्यान से देखो, चींटी की चार टांगे हैं, छह टांगे हैं या फिर आठ टांगे हैं। तो बच्चे को क्या मिलेगा यहाँ से? रियल लाइफ सिचुएशन की जानकारी मिलेगी। ठीक है, ये नहीं कि उनको चित्र दिखाकर, चित्र दिखाकर, चित्र में जैसे आपने बताई छह है, आठ है, दस है, तो उस प्रकार से चित्र में भी तो गलत प्रिंट हो सकता है। रियल लाइफ से क्या बेटर एग्जाम्पल होगा, रियल लाइफ से क्या बेटर एग्जाम्पल होगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों option number fourth is the right answer. जैसे कि आप मानकर चलिए, डॉक्टर जब पढ़ते हो आप डॉक्टरी की पढ़ाई, तो उसमें शुरू के आपके जो पांच साल होते हैं वो पढ़ाई करवाई जाती है और आखिरी साल में आपको ट्रेनिंग देने के लिए हॉस्पिटल में भेजा जाता है। तो पांच साल की पढ़ाई इतनी काम नहीं आती जितनी वो ट्रेनिंग काम आती है। क्यों? क्योंकि पढ़ाई में केवल आपने किताबी ज्ञान लिया है, अब वहां पर आप रियल लाइफ ज्ञान लेते हो कि सीते ऐसे हैं, चोट लगे तो ऐसे इलाज करते हैं, तो वही यहाँ पर रियल लाइफ ज्ञान लिया जा रहा है। तो option number fourth is the right answer. ठीक है, जिस जिस बच्चों ने फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। अगला क्वेश्चन बोला है कि कक्षा चार के ईवीएस के शिक्षक के रूप में आपको विद्यार्थियों को अंतरिक्ष यात्रियों का संप्रत्यय प्रस्तावित करना है, इसके लिए आप कौन से प्रक्रम का अनुसरण करेंगे या करेंगी? जल्दी से मुझे बताइए, आप बच्चों को क्या बताना चाहते हो? अंतरिक्ष यात्रियों के बारे में बताना चाहते हो, तो उसके लिए आप कौन सा प्रक्रम इस्तेमाल करोगे? Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से बताओ कौन सा बच्चा बताएगा। इक्कीस का सी। सी क्या है? भारत के अंतरिक्ष यात्रियों की आत्मकथाएं साझा कीजिए और उन्हें उनकी मुख्य विशेषताओं से इंगित करिए। ओके, अंतरिक्ष यात्रियों की परिभाषा नहीं दोस्तों, याद करने के लिए तो हम कभी नहीं कहते, गलत हो गया। ये फिर वही लेक्चर मेथड की बात कर रहा है, व्याख्यान की बात कर रहा है, गलत हो गया। अंतरिक्ष यात्रियों की कहानी साझा करेंगे और विद्यार्थियों को विषय में समझने के लिए सहायता की जाएगी। या फिर अंतरिक्ष यात्रियों की आत्मकथा, देखो दोस्तों कहानी से अच्छा उनकी आत्मकथाओं के बारे में बताना, ताकि वो अंतरिक्ष यात्रियों के बारे में समझ सके, सीख सके। कहानी क्या है, वो तो मनमाही है, अच्छी बनाने के लिए कुछ भी इधर उधर बदला जा सकता है, तो आत्मकथा जो है वो बेटर रहेगी। तो इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जिस जिस बच्चों ने सी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, अगला क्वेश्चन बोला है कि यश ने अपनी अध्यापिका से या अध्यापक से पूछा, कुछ भोजन उत्पादकों के पैकेट पर हरे गोले क्यों हैं जबकि कुछ भोजनों के पैकेट के ऊपर लाल गोले बने हैं। अध्यापक क्या है उस चीज को समझता है कि हरे गोले जो है वो शाकाहारी भोजन तथा लाल गोले जो है मांसाहारी भोजन खाने के सूचित करते हैं। अध्यापक ने विद्यार्थी को विभिन्न भोजन उत्पादकों के पैकेट देकर यानी कि देखा देखकर उनकी उन्हें शाकाहारी अथवा मांसाहारी के सूचीबद्ध करने को कहा। इस गतिविधि में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया शामिल है? लीजिए तो दोस्तों देखो ये चार बिंदु है, पहले आप ये चार बिंदु देख लो। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि आपने उस बच्चे ने खाद्य पदार्थ के ऊपर देखा कि कुछ पैकेटों के ऊपर हरा गोला है और कुछ पैकेटों के ऊपर लाल गोला है। तो ये हरा और गोल लाल गोला क्या है, उसने अपने टीचर से पूछ लिया। तो उसको टीचर ने बताया कि भाई ये ऐसा ऐसा है कि हरा गोला शाकाहारी और लाल गोला मांसाहारी है। तो इस चीज के आधार पर उसको मांसाहारी और शाकाहारी पैकेट देखकर सूची बनानी थी। तो इस सूची बनाने के आधार पर ये जो गतिविधि करवाई जा रही है वो किस प्रकार की गतिविधि है, ये आपसे पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए पहचानना, कल्पना, पूर्वग्रह या फिर वर्गीकरण, ये आपको दे रखा है। तो देखो दोस्तों, पहली बात पैकेट देख रहा है तो पैकेट देखकर तो पहचानना तो होगा ही होगा। क्या है, पैकेट दिया जा रहा है तो पैकेट देखकर उसको पहचानना है तो पहचानना तो होगा ही होगा। कल्पना किस प्रकार की, जब उसके हाथ में पैकेट है, पैकेट को देखकर ही देखना है कि ये मांसाहारी है, शाकाहारी है, सूची बनानी है, तो कल्पना किस बात की करनी? कल्पना तो तब करी जाती है ना जब कुछ है नहीं, माइंड में सोचना पड़ता है। और साथ ही साथ में पूर्व अनुमान लगाना या पूर्वग्रह कि ये ऐसा हो सकता है या ऐसा हो सकती है, उसी के बारे में क्या करना है हमें, जो चीज लिखी हुई है सामने उस चीज को हमें पता करना है। और वर्गीकरण, वर्गीकरण करने का मतलब है उसे बांटना कि ये भाई शाकाहारी है, मांसाहारी है, तो ए और D is the perfect answer था। तो जिस जिस बच्चों ने ए और डी यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट लगाया। हाँ भाई, D is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के रूप में आपने विद्यार्थियों को क्या करा, पर्यावरण से संबंधित समकालीन मुद्दों से परिचित करवाना है। निम्नलिखित में से आप किसे प्राथमिकता देंगे? लीजिए भाई, पर्यावरण संबंधित समकालीन मुद्दे जो होते हैं, जो आपके इश्यूज होते हैं एनवायरमेंट से रिलेटेड, उसके बारे में आप बच्चों को क्या करना चाहते हो, अवेयर करना चाहते हो, आप उन्हें प्राथमिकता देंगे। तो किस चीज को देंगे? ऑप्शन नंबर ए के द्वारा प्राथमिकता देंगे, ऑप्शन नंबर बी के द्वारा देंगे, ऑप्शन नंबर सी के द्वारा देंगे, या फिर ऑप्शन नंबर डी के द्वारा देंगे। जल्दी से बताइए। चलिए बच्चे कह रहे हैं डी। डी क्या है? घर पर समाचार पत्र पठन को सुनिश्चित करने के लिए माता पिता से बात करेंगे। ओके, देखिए दोस्तों, आप सही बच्चों को पता है कि पर्यावरण संबंधित जो मुद्दे होते हैं, जैसे कि प्रदूषण हो गया या किसी प्रकार की आपदा हो गई, आपको कहां से मिलेगा पता? न्यूज़पेपर या न्यूज से ही पता चलेगा। तो इसलिए विद्यार्थियों को समाचार चैनल देखने के लिए कहेंगे। चलिए ठीक है। अगला है, विद्यार्थियों को घर पर समाचार पत्रों का गहन क्या है, ग्राहक बनने के लिए कहेंगे। ठीक है, ग्राहक बनने से क्या होगा, आप अखबार में आओगे रोज, आपके घर पर आएगा, आपने ग्राहक बन गए, पढ़ तो रही नहीं, वो फायदा क्या है उसका? तो एक तरीके से गलत हो गया। ग्राहक बनना एक अलग है, उस चीज को पढ़ना एक अलग बात है। अगला है, कक्षा में संबंधित लेखों का उल्लेख करेंगे और उनको साझा भी करेंगे। ओके, ये बेटर ऑप्शन है कि कक्षा से संबंधित लेखों का उल्लेख करेंगे और घर पर समाचार पत्र पठन को सुनिश्चित करने के लिए माता पिता से बात करेंगे। तो option number C is the better option है दोस्तों। क्या है? सी। क्योंकि दोस्तों आप एक ऐसा कार्यक्रम, ऐसा प्राथमिकता दे रहे हो जो कि प्राथमिकता किस चीज के लिए, विद्यार्थियों का पर्यावरण संबंधित मुद्दों से रिलेटेड है। तो उससे अच्छा सबसे अच्छा क्या होगा, आप जो भी रिलेवेंट आर्टिकल्स है, जो भी आपके संबंधित लेख है, उनका उल्लेख करोगे और उनको साझा भी करोगे। कहां पर? कक्षा में। तो इसलिए इससे बेटर ऑप्शन क्या होगा, तब पता चलेगा ना बच्चा कर रहा है, अपने आप कर रहा है, किसी की मदद ले रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, नकल कर रहा है। तो C is the better option होगा ना मेरे भाइयों। हाँ, C is the right answer. जिस जिस बच्चों ने सी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। ठीक, ग्राहक बनने से क्या होगा? अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि एक बच्चा है जॉन, अपने हाथों की सहायता से जंतुओं की परछाई बना रहा है और वह विद्यार्थियों से यह अंदाजा लगाने को कहता है। ओके, जॉन जो है टीचर है, ठीक है, लगाने को कहता है कि परछाई में कौन सा जानवर बन रहा है। इस गतिविधि में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया शामिल है? लीजिए भाई, मानकर चलिए आपको परछाई, जैसे कि आपने बचपन में बनाया होगा, ऐसे करके कराया ना, ऐसे करके बनाया ना, वो कुत्ता सा बनता है जो, ऐसे करके, ऐसे करके बनता है ना कुछ, हाँ, ऐसे करके कुछ बनता है, ठीक है, कुत्ता बनता है। तो वो जो चित्र बना रहा है वो परछाई बना रहा है और परछाई बनाने के बाद बोल रहा है कि ये क्या है, अनुमान है, अवलोकन है, निष्कर्ष है या फिर वर्णन है। कौन सा बच्चा बताएगा, जल्दी से बताइए। चलिए बच्चे कह रहे हैं बी होगा सर। बी क्या है? ए बी और सी। ए बी क्या है? अनुमान लगाना। बिल्कुल दोस्तों, पहली बात तो जो भी परछाई बन रही है एक तो पूरी सटीक नहीं बनेगी, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होगी, तो आपको अनुमान तो लगाना पड़ेगा, ये सही है। अगला है अवलोकन। भाई देखोगे, अवलोकन करोगे तो सोचोगे, तर्क वितर्क करोगे, वो भी हो रहा है। निष्कर्ष, हाँ आखिर में निष्कर्ष तो देना है ना आपको कि भाई कुत्ता है या बिल्ली है। और आखिरी में वर्णन, वर्णन तो हो ही नहीं रहा है यहाँ पर, डिस्क्रिप्शन तो यहाँ पर हो ही नहीं रहा है, आपको बस देखकर बताना है, उसके बारे में ये थोड़ी बताना है कुत्ते के चार पैर होते हैं, दो कान होते हैं, दो आंख होती है, ये खाता है, ये वो खाता है, वो नहीं हो रहा है। तो option number A B and C, जिस जिस बच्चों ने ए बी एंड सी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ, B is the right answer, ठीक है, जिस जिस बच्चों ने बी लगाया करेक्ट आंसर लगाया। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन में एकीकृत संगठित परिप्रेक्ष्य निम्नलिखित में से किसे निर्दिष्ट करता है? जल्दी से मुझे बताइए कि एकीकृत संगठित यानी कि जो आपका इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव्स होता है वो किसको और संकेत करता है? आप सभी बच्चों को पता है ईवीएस अपने आप में एक अलग विषय नहीं है। ईवीएस के अंतर्गत कुछ विषयों को मिलाकर बनाया गया। कौन कौन से विषय हैं? तो वह है विज्ञान, सामाजिक अध्ययन और पर्यावरण शिक्षा। इसकी पूरी जानकारी दी जाती है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? इंटीग्रेटेड कहते हैं, एकीकृत कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी, जिस जिस बच्चों ने डी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। अरे बी कैसे हो जाएगा? सामाजिक अध्ययन और केवल पर्यावरण शिक्षा की बात करते हो, साइंस की बात नहीं करते हो आप लोग। डी परफेक्ट आंसर है ना मेरे भाइयों। हाँ, D is the right answer. जिस जिस बच्चों ने डी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला है, ओके लेंथी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है रिनी।
ने अध्यापक से पूछा कि पौधों के तने गोल क्यों होते हैं, चकोर क्यों नहीं? अध्यापक को क्या कहना चाहिए या क्या करना चाहिए? पहला, अध्यापक को विद्यार्थी से कहना चाहिए कि वह इस बारे में उच्च कक्षा में सीखेंगे। ओके, अध्यापक को विद्यार्थी को क्या है समझा या समझना चाहिए, समझाना चाहिए कि गोल तने का कारण गुरुत्वाकर्षण हो सकता है। ओके, अध्यापक को विद्यार्थी से तने के गोल आकार होने के कारण सोचने के बारे में कहना चाहिए। ये तीन बिंदु देकर, ओके, चौथा बिंदु भी है, अध्यापक को विद्यार्थियों को बाग में को क्या है घूमने या फिर उनको घुमाने के लिए ले जाना चाहिए तथा विभिन्न तनों के आकार देखने के लिए कहना चाहिए। और इस हिसाब से दोस्तों आपको ये चार ऑप्शन दे रखे हैं और इन चारों में से आपको ये दो ऑप्शन चुनने हैं। चलिए जल्दी से चुने, कौन सा बच्चा इसका करेक्ट आंसर बताएगा, फटाफट बताइए, ए, बी, सी या फिर डी। जल्दी से मुझे बताइए कौन सा बच्चा बताएगा। 26 का सी, सी क्या भाई, सी और डी। ओके चलिए देखते हैं। पहला तो ये ठीक है भाई, ये तो ठीक होगा, तने गोल है तो तने गोल के लिए आप इससे अच्छा तो आप बागान में ले जाइए और बागान में ले जाने के बाद उनको विभिन्न तनों के आकार देखने के लिए कहेंगे तो वो बच्चा अपने आप क्या करेगा, अवलोकन करेगा। ये तो ठीक है। अगला है सी, क्या था अगला, सी। सी क्या है, अध्यापक को विद्यार्थी से तने के गोल आकार होने के कारण सोचने के, हाँ ये बात भी बिल्कुल ठीक है। आप बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग, लॉजिकल थिंकिंग के ऊपर सोचने के ऊपर प्रोत्साहित कर रहे हो, अवसर दे रहे हो, मौका दे रहे हो, ये भी बिल्कुल ठीक है। ये कहना गलत है कि गुरुत्वाकर्षण के कारण है, या फिर ये कहना गलत है कि आप उच्च कक्षा में सीखोगे। बच्चों को अभी सिखाओ ना, अगर उसके मन में क्यूरियोसिटी उत्पन्न हो रही है तो। तो सी और D is the right answer, जहां बच्चा खुद करके इस चीज को देखेगा। हाँ, C is the and D is the right and perfect answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी विधियां पर्यावरण धन के संप्रदान में प्रभावी हो सकती है? तो जल्दी से मुझे बताइए, option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा करेक्ट आंसर बताइए कि कौन सी विधि पर्यावरण धन के संप्रदान में प्रभावी हो सकती है। तो देखो दोस्तों, कुछ हो ना हो व्याख्यान तो होगा नहीं, कुछ हो ना हो लेक्चर मेथड तो होगा नहीं, क्योंकि टीचर सेंटर है, टीचर सेंटर में हम इसका इस्तेमाल करते नहीं है। ठीक है, चलिए बच्चे कह रहे हैं सत्ताईस का सी होगा सर, सी और डी। ओके, सी और डी क्या है, कहानी सुनाना या सुनना और भूमिका निभाना। बिल्कुल दोस्तों सी एंड डी, जिस जिस बच्चों ने सी एंड डी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। चॉक एंड टॉक मेथड भी गलत है, एक तरीके का ये भी क्या है, लेक्चर मेथड है कि बोर्ड पर लिख दिया और बच्चों को बताए जा रहे हो, बोले जा रहे हो आप। ठीक है, तो इसलिए option number C is the right answer. जिस जिस बच्चों ने सी एंड डी लगाया वो बच्चों ने परफेक्ट आंसर लगाया। ठीक, अगला प्रश्न, एक पर्यावरण अध्ययन अध्यापक विद्यार्थियों को उनकी मम्मी का वर्णन करने वाली कविता लिखने को कहती है। पम्मी, ओके मम्मी अपनी कविता, ओके पम्मी होगा, चलिए कोई बात नहीं, पम्मी है ना, हाँ पम्मी है। पम्मी अपनी कविता पढ़ती है, मेरी मम्मी मीठी है जैसे मिष्टी दोही। कुछ विद्यार्थी मिष्टी दोही का अर्थ नहीं जानते हैं। यदि आप पम्मी के अध्यापक होते तो आप क्या करेंगे? ओके, मिष्टी दोही आप सभी बच्चों को पता है, रसगुल्ले की तरह ही होता है, रसगुल्ला ही मान लीजिए। कहाँ का? बंगाल का। तो उसकी बात करी जा रही है, लेकिन कुछ बच्चे जो है मिष्टी दोही नहीं जानते हैं, तो आप क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर ए करेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेंगे, ऑप्शन नंबर सी करेंगे, या फिर ऑप्शन नंबर डी करेंगे। जल्दी से बताइए। चलिए बच्चे कह रहे हैं बी, विद्यार्थियों को मिष्टी दोही का अर्थ स्थानीय भाषा में बताएंगे। ओके, पहला मिष्टी दोही लाकर खिलाएंगे, स्थानीय मतलब मिष्टी दोही लाकर दिखाएंगे और विद्यार्थियों को मिष्टी दोही कैसे बनता है समझा। देखो दोस्तों, हमें यहाँ व्यंजन बनाना सिखाना तो है नहीं, और साथ ही साथ में दोस्तों लाकर खिलाएंगे और उनको लाकर दिखाएंगे। आप सही बच्चों को पता है, पूछा है उसने आज है, उत्तर आप उसे कल दोगे, क्योंकि कल ही ला पाओगे, उससे पहले तो ला नहीं पाओगे। तो इससे अच्छा यही है कि आप उसको मिष्टी दोही का स्थानीय भाषा में नाम बताओगे, लोकल लैंग्वेज में। तो जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ, B is the correct answer. ठीक है, जिस जिस बच्चों ने बी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। ठीक, अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि प्राथमिक स्तर पर एक अच्छे पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यचर्या की विशेषता है। तो देखो दोस्तों, प्राथमिक स्तर के अनुसार बोल रखा है कि अच्छे पर्यावरण अध्ययन की क्या पाठ्यचर्या होनी चाहिए। पहला, विद्यार्थियों को नए उत्पादों के आविष्कार में लगाना, ओके, ज्ञान अर्जित करने में, ओके, विद्यार्थियों को सामाजिक भावनात्मक कौशल को विकसित करने में, विद्यार्थी के जीव आपका जैविक को प्रजनन की में सहायता करना, मतलब लिविंग हुड के लिए उसको सहायता करना, अर्जित करने के लिए, धन वन कमाने के लिए। तो डी तो होगा नहीं, कुछ हो ना हो डी तो होगा नहीं। ठीक है, अगला ऑप्शन क्या है? तो देखो दोस्तों, पहला है विद्यार्थियों को क्या करना है, आपको नए नए उत्पादकों के आविष्कार करने के लिए। देखो दोस्तों, नए नए चीजों को सीखने के लिए ठीक था, लेकिन नए नए प्रकार के प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए किस लिए होना चाहिए? हमें ज्यादातर चीजें पर्यावरण को समझाने सीखने के लिए होना चाहिए ना। बिल्कुल C is the right answer, जो बच्चों के अंदर सामाजिक भावनात्मक कौशल का विकास करे। किसका? सोशल डेवलपमेंट का, कि किस प्रकार से बच्चे को आगे जाकर समाज के साथ रहना है, समाज के साथ काम करना और किस प्रकार की बातें हो। तो option number C is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन बोल रखा है कि पर्यावरण अध्ययन में समूह चर्चा करना चाहिए। क्या बोल रखा है? समूह चर्चा करना चाहिए, इससे सार्थक ज्ञान का निर्माण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस तथ्य की सर्वोत्तम व्याख्या है? तो जल्दी से मुझे बताइए, बेस्ट डिस्क्राइब क्या है इस फैक्ट का। ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक संपर्क के माध्यम से अधिगम सरल हो जाता है। ओके, विचार और अनुभव दो, दूसरों के साथ साझा किए जाते हैं। प्रत्येक बच्चा अपनी राय व्यक्त करने हेतु स्वतंत्र होता है और प्रत्येक प्रतिक्रियाओं को बिना क्या करना है, आलोचना स्वीकार किया जाता है। ओके, समूह चर्चा करवाई जाती है, इसका सार्थक ज्ञान निर्माण होता है। सार्थक ज्ञान निर्माण क्यों होता है? सीधी सी बात है दोस्तों, आपके मन में जो विचार चल रहे हैं वो सामने वाले को प्रस्तुत करते हो और सामने वाले के जो विचार चल रहे होते हैं वो आपको सामने प्रस्तुत करता है। तो एक दूसरे के अनुभव को आप साझा करते हो और एक दूसरे के अनुभव से सीखने का प्रयास करते हो आप।
इसलिए सामूहिक जो चर्चा होती है वो सबसे ज्यादा प्रेफर करी जाती है। तो इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सेकंड। और साथ ही साथ में समाजीकरण का भी विकास हो रहा होता है, क्योंकि आगे जाकर उसको उसी समाज में ही रहना है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड, जिस जिस बच्चों ने सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट एंड परफेक्ट आंसर लगाया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ओके, खत्म भाई। तो ये थे दोस्तों आज के अपने तीस क्वेश्चन। अब मुझे बताइए इस तीस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। बाकी दोस्तों इसका पीडीएफ आप सभी बच्चों को पता है, अपना टेलीग्राम चैनल है एक, जिसकी आईडी क्या है, तो आईडी है DK gupta, बिना स्पेस दिए हुए, स्पेस नहीं देना, जगह नहीं छोड़नी है, डबल वन डबल टू ये सर्च मारिएगा, आपको टेलीग्राम हमारा मिल जाएगा। वहां पर इसका मैं पीडीएफ आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, उसको आप डाउनलोड करके आप उसको रिवाइज करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, चलिए कैसी लगी क्लास जल्दी से बताइए और कितने ठीक हुए। सत्ताईस, चौबीस, ओके, अट्ठाईस, अट्ठाईस, सत्ताईस, चलिए बहुत बढ़िया भाई, अट्ठाईस, उनतीस, चलिए चलिए तो ये था दोस्तों आज का अपना पूरा का पूरा लेक्चर, आज का अपना पूरा का पूरा टॉपिक। तो आज हमने नौ जनवरी वाला पेपर कर लिया, कल हम मिलेंगे तो दस जनवरी वाला पेपर करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए सभी बच्चों को धन्यवाद।